आज हम रिव्यू करेंगे 2005 में रिलीज़ हुई मिस्ट्री थ्रिलर मूवी jurm का, जिसकी लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं bobby deol, Lara dutta, Milind Soman, shakti kapoor, Gul Panag, आशीष विद्यार्थी, फिरदौस मेवावाला और मिलिंद गुनाजी। इसके अलावा इस फिल्म को डायरेक्ट किया है विक्रम भट्ट ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर्स हैं आशीष सिंह, अनुराग सिंह और के पी सिंह। अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो इस कहानी की शुरुआत होती है एक मर्डर से, जहां अविनाश मल्होत्रा यानी bobby deol को मौका वारदात पे बेहोश पाया जाता है और जब उसे होश आता है तो पुलिस उसे उसकी बीवी संजना मल्होत्रा के कत्ल के jurm में गिरफ्तार कर लेती है, जिसकी डेड बॉडी अभी लापता है। और फिर कहानी में एंट्री होती है अविनाश के दोस्त और उसकी कंपनी के लीगल एडवाइज़र रोहित शर्मा यानी मिलिंद सोमन की, जो अविनाश को बेल दिलवाने की कोशिश में नाकाम हो जाता है और पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देती है। और फिर अविनाश एसीपी विष्णु यानी आशीष विद्यार्थी को अपनी ज़िंदगी की कहानी बताता है और फिल्म पास्ट में चली जाती है, जहां अविनाश एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन है। और फिर एक पार्टी के दौरान उसकी मुलाकात होती है संजना यानी Lara dutta से, जो एक बेहद खूबसूरत लड़की है। और फिर कुछ मुलाकातों के बाद वो अच्छे दोस्त बन जाते हैं और अविनाश उसे अपनी पर्सनल सेक्रेटरी बना लेता है। और फिर कुछ अरसे के बाद वो दोनों शादी कर लेते हैं। मगर कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब शादी के कुछ अरसे बाद संजना अविनाश से झूठ बोलना शुरू कर देती है और अविनाश को उस पर शक होना शुरू हो जाता है। और फिर एक दिन वो संजना को किसी आदमी के साथ भी देख लेता है तो उसका शक यकीन में बदल जाता है कि उसकी बीवी का किसी के साथ अफेयर है। अब इसके आगे फिल्म की कहानी बहुत दिलचस्प अंदाज में आगे बढ़ती है, जहां कहानी से जुड़े और भी बहुत से पहलू हमारे सामने आते हैं। मगर देखना तो ये है कि आखिर कौन है असली कातिल और आखिर संजना किस आदमी से छुप के मिलती है और वो क्यों ये सब अपने शौहर से छुपा रही है, ये जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं। अब बात करें डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले के बारे में तो विक्रम भट्ट ने इस फिल्म में अपना बेस्ट देने की कोशिश की है और उन्होंने डायरेक्शन के मामले में स्टोरी को बेहद खूबसूरती से थ्रिलिंग अंदाज में प्रेजेंट किया और उनका काम इम्प्रेसिव रहा। और स्क्रीन पे राइटिंग भी बहुत अच्छे से की गई है, जहां फिल्म का फर्स्ट हाफ भी काफ़ी अच्छे से लिखा गया है, जो ऑडियंस को कहानी से कनेक्ट कर लेता है। और फिर सेकंड हाफ में कहानी ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ हमें एंड तक बांधे रखती है और एक proper edge of the seat thrilling experience देती है। और डायलॉग्स की बात करें तो फिल्म में हमें ठीक ठाक डायलॉग्स भी सुनने को मिलते हैं, जो इस प्लॉट के हिसाब से सही लगते हैं। इसके अलावा सेकंड हाफ में हमें थोड़ा बहुत एक्शन भी देखने को मिलता है, जो काफ़ी अच्छे से एग्जीक्यूट किया गया है। और बात करें म्यूज़िक की तो फिल्म का म्यूज़िक भी ठीक ठाक है और एक शानदार एंटरटेनिंग एक्सपीरियंस देता है।
अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो bobby deol इस तरह के रोल्स में हमें काफ़ी फिल्मों में दिखे हैं और वो अपना काम अच्छे से करना जानते हैं और हमेशा की तरह इस बार भी उन्होंने डिसेंट काम किया। और Lara dutta की परफॉर्मेंस भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी रही और उन्होंने अपने किरदार को अपना हंड्रेड परसेंट दिया, जिसकी वजह से उनका ये रोल उन पर बेहद सूट कर रहा था। और मिलिंद सोमन ने भी ठीक ठाक काम किया। और बात करें shakti kapoor की तो उन्होंने भी अपने रोल को अच्छे से निभाया। इसके अलावा फिल्म की बाकी कास्ट ने भी ठीक ठाक काम किया है। ओवरऑल देखा जाए तो jurm एक शानदार मूवी है जो हमें एक प्रॉपर एंटरटेनिंग और एंगेजिंग एक्सपीरियंस देती है। और मैं आप सभी को ये मूवी रेकमेंड करूंगा, आप सब भी इस मूवी को ज़रूर देखिएगा। और अगर आप मिस्ट्री थ्रिलर मूवीज़ देखना पसंद करते हैं तो ये मूवी आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस रहेगी।